जय हिंदी स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी स्टूडेंट्स का हम सब के चैनल ईपीएस पर। स्टूडेंट कंटिन्यू करते हैं करंट अफेयर की क्लास। इससे पहले अपने 65 लेक्चर ऑलरेडी करंट की क्लास के डल चुके हैं चैनल पर, प्लेलिस्ट बनी हुई है तो आपको जाके वो क्लासेस भी देखनी है। आज शुरू करेंगे स्टूडेंट सन 2023 में जो जनवरी का महीना था उसकी जितनी भी महत्वपूर्ण खबरें हैं मैं उन सब पे आज चर्चा करने जा रही हूँ। आज मैंने 25 से 30 प्रश्न लिए हैं जो कि काफ़ी सिलेक्टिव हैं और आपको आगामी एग्ज़ाम जो आप BPSC का एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर अपना मई में मई में UPPCS का एग्ज़ाम है और MPPCS का एग्ज़ाम है, चाहे फिर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, एसएससी, सीजीएल, सीपीओ, एमटीएस, ये खबरें स्टूडेंट, ये जो मैं करंट अफेयर की क्लास लेकर आ रही हूँ आप सभी के लिए, ये सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो कोई स्टूडेंट ये ना समझे कि मैम तो स्पेशल स्टेट लेवल PCS को फोकस करके चल रही है। तो स्टूडेंट करंट अफेयर मैं ऐसे डिज़ाइन करती हूँ कि सभी स्टूडेंट को हेल्प करे, चाहे वो बच्चा किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी क्यों ना कर रहा हो। तो स्टूडेंट आज हम करेंगे जनवरी सन 2023 की कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर, और फिर मैं कल की क्लास में इसे पूरा कोशिश करूंगी अपनी कि कल की क्लास में इसे मैं अच्छे से जनवरी की सारी खबरों को कवर करा दूं। आज स्टूडेंट देखो बोर्ड की लिमिटेशन है तो थोड़ा आप कोऑपरेट करिएगा, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा छोटा छोटा लिखती हूँ तो स्टूडेंट के मैसेज आते हैं कि मैम दिखाई नहीं देता है, तो इसलिए मैंने ऐसे बोर्ड पे लिखा है कि आपको भी समझ में आए कि बोर्ड पे क्या लिखा है। तो दोस्तों बोर्ड की एक कैपेसिटी है, मैंने सिक्सटीन क्वेश्चन इधर देखो इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपको हल करा पाऊँ, क्योंकि अगर मैं ऐसे सीध में लिखती हूँ तो पंद्रह से सोलह प्रश्न ही मुश्किल से यहाँ पर आ पाते हैं, लेकिन मैंने डिवाइड करके और अच्छे से लिखने का प्रयास किया। थर्टी प्रश्न आज स्टूडेंट जनवरी के महत्वपूर्ण तीस प्रश्न सोल्व करेंगे। देन कल की क्लास में मैं कोशिश करूंगी पचास या साठ प्रश्न आपको जनवरी के जितने भी महत्वपूर्ण है वो सोल्व कराऊं। तो इस जो ये जनवरी की करंट अफेयर है इसमें अपनी दो से तीन क्लास लगेगी तो सारा जनवरी का करंट अफेयर कवर हो जाएगा। तो शुरू करते हैं आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। स्टूडेंट पहला ही क्वेश्चन दिया है कि दुनिया की दुनिया के सबसे ऊंचे, क्या दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली फर्स्ट महिला अधिकारी कौन बन गई है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? यहाँ से आपको किसी ना किसी स्टेट लेवल PCS में या आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी क्यों ना करो, यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और इस, इस कक्षा को दोस्तों सबको अंत तक देखना है, यहाँ से ही आपके दो से तीन प्रश्न करंट अफेयर के पक्के हो जाएंगे। तो किसी को भी, मेरे किसी भी स्टूडेंट को कक्षा को स्किप नहीं करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आपने इस वीडियो को शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन जैसे कि मैंने बताया, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र, पहले तो अभी आपको यही पता होना चाहिए कि भाई दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र कौन सा है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि भाई दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र बताएं, तो आप क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे सियाचिन। क्या लगाएंगे आप स्टूडेंट? लगाएंगे सियाचिन। अब यहाँ पर क्या हुआ है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला, पहली फोकस किस पे करना है, ये करंट में क्यों ज़्यादा बना हुआ है? ये इसलिए बना हुआ है क्योंकि स्टूडेंट बात हो रही है पहली महिला अधिकारी कौन बन गई है, तो ये बनी है, इनका नाम ध्यान में रखेंगे शिवा चौहान। <clears throat> क्या नाम याद रखेंगे स्टूडेंट आप? आप नाम रखेंगे शिवा चौहान। शिवा चौहान स्टूडेंट दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई है, ये आप ध्यान में रखेंगे। शिवा ऐसे महादेव के नाम से भी याद रख सकते हैं, शिवा, शिवा चौहान कौन बनी है? शिवा चौहान, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस राज्य ने, किस राज्य ने, किस स्टेट ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष शुरू किया है? ऐसा कौन सा राज्य है जिसने मुख्यमंत्री सुखाश्रय, सुखाश्रय सहायता कोष, कोष स्टार्ट किया है, शुरू किया है? तो आप लगाएंगे हिमाचल प्रदेश। स्टूडेंट हिमाचल प्रदेश ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष शुरू करा, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में, हाल ही में पोखरा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा का उद्घाटन किया गया। क्वेश्चन है हाल ही में पोखरा, हाल ही में पोखरा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कौन से देश ने किया? ऐसे आ जाए या क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि हाल ही में पोखरा, आपको फोकस करना है पोखरा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे पे, इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो आप ध्यान में रखेंगे भारत का जो पड़ोसी देश है कौन है? नेपाल। नेपाल में स्टूडेंट इसका उद्घाटन किया गया है। किसका उद्घाटन किया है? पोखरा अगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का आपसे उद्घाटन पूछ लिया जाए किस देश ने किया है, तो आप क्या लगाएंगे? भारत का पड़ोसी देश कौन है? नेपाल। नेपाल आप ध्यान में रखेंगे। पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नेपाल, ऐसे याद करेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है प्रज्वला, प्रज्वला चैलेंज किसके द्वारा लॉन्च किया गया? क्या है क्वेश्चन स्टूडेंट? प्रज्वला, प्रज्वला चैलेंज किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये किया गया है स्टूडेंट ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस राज्य ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? किस राज्य, किस राज्य सरकार ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म, इसका एंड करने का फैसला लिया है? ये लिया है उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। किसने स्टूडेंट? उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। यहाँ से स्टेट लेवल, जैसे कि आप अगर उत्तराखंड PCS की तैयारी कर रहे हैं तो ये वहाँ का स्पेशल बन जाता है। यूके PCS का क्या बन जाता है? ये स्पेशल बन जाता है। तो वहाँ पर स्टेट में ये पूछ सकते हैं और वैसे करंट अफेयर में भी किसी ना किसी स्टेट लेवल PCS में ये क्वेश्चन बन सकता है। क्या है क्वेश्चन? आपसे ऐसे पूछेंगे किस राज्य ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला लिया है। ऑप्शन में होंगे उत्तराखंड ने, बी में दे देंगे हिमाचल प्रदेश में, सी में दे देंगे गुजरात में और आपको डी में दे देंगे उत्तर प्रदेश में। तो आप ध्यान में रखेंगे अगर राजस्व राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने की बात पूछ ली जाए आपसे तो आप स्टूडेंट लगाएंगे उत्तराखंड राज्य सरकार ने। किसने? उत्तराखंड राज्य सरकार ने। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत के अठहत्तरवें, भारत के सेवेंटी एट्थ नंबर के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? क्या है क्वेश्चन? भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? स्टूडेंट यहाँ से भी अगर आपने अपने स्टेट लेवल के PCS के टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर सोल्व किए हैं तो आपने देखा होगा ग्रैंड मास्टर से हर साल एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। जैसे ये सिक्सटी एट नंबर के हैं, सेवेंटी जैसे बात कर रहे हैं हम अठहत्तर नंबर के, आपसे पूछ रहे छिहत्तर नंबर के, सतहत्तर नंबर के, तो ग्रैंड मास्टर से हर बार क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है। क्या है, अगर आपसे भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं ये पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे कौस्तव चटर्जी। क्या लगाएंगे आप? कौस्तव चटर्जी। अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? कौस्तव चटर्जी। ये नाम आप ध्यान में रखेंगे। स्टूडेंट मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर सेवन। ये है भारतीय विज्ञान कांग्रेस, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ आठवां सत्र कहाँ आयोजित किया, किया जाएगा? क्या है क्वेश्चन? भारत, भारतीय रा-, विज्ञान कांग्रेस का एक सौ आठवां सत्र कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये स्टूडेंट किया जाएगा नागपुर से। और यहाँ से भी दोस्तों जो ये भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, क्योंकि मैंने UPPCS के टेन ईयर के पीवाईक्यू सोल्व कर रखे हैं, यहाँ से भी हर बार क्वेश्चन बनता है। तो कई बार ऐसे पूछ लेंगे जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस है ये, अ, इसका ये कौन सा सत्र था, एक सौ सातवां था, एक सौ आठवां था, एक सौ छठवां था, एक सौ पांचवां था। तो आपको ये सत्र के साथ साथ ये भी याद करना है कि भाई इसका उद-, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया। तो यहाँ से स्टूडेंट मैं बोल रही हूँ हर बार एग्जाम में स्टेट लेवल PCS में क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो इसको आपको अच्छे से कर लेना है। कहाँ पर हुआ है इसका आयोजन? नागपुर में। क्या है? भारतीय विज्ञान कांग्रेस का सत्र याद रखें, ये एक सौ आठवां सत्र था। कहाँ आयोजन पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे नागपुर में। कहाँ पर लगाएंगे? नागपुर में। अब ये भी स्टूडेंट अपना क्वेश्चन तैयार हो गया, ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर तो आप हंड्रेड परसेंट लगा लो, ये क्वेश्चन आपको किसी ना किसी स्टेट लेवल PCS में या आप जिस भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करें हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। तो इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। क्या, एक तो ये एक सौ आठवां सत्र था किसका? भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय भारतीय विज्ञान कांग्रेस का। किसका? भारतीय विज्ञान भारतीय विज्ञान कांग्रेस का। ये कौन सा सत्र था? एक सौ आठवां। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? आयोजन याद रखेंगे नागपुर में हुआ। कहाँ पर हुआ? नागपुर में। ये चीजें आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है उत्कर्ष 2.0 किसके द्वारा शुरू की गई? क्या स्टूडेंट? उत्कर्ष 2.0 अगर आपसे पूछ लिया जाए उत्कर्ष 2.0 किसके द्वारा शुरू की गई, तो आप लगाएंगे आरबीआई के द्वारा। किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। आरबीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Reserve bank of India. क्या होती है? Reserve bank of India. Reserve bank of India के द्वारा स्टूडेंट उत्कर्ष 2.0 शुरू की गई, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत की पहली, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो किस स्टेट में स्टार्ट की जाएगी? ये ये क्वेश्चन भी स्टूडेंट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये बात हो रही है पहली की। क्या है क्वेश्चन? भारत की पहली, ये बात हो रही है इंडिया की फर्स्ट, इंडिया की first under water, under water मतलब जो पानी के अंदर मेट्रो चलेगी, अंडर वाटर मेट्रो किस स्टेट में स्टार्ट, किस स्टेट में शुरू की जाएगी? तो अगर ऐसे आ जाए तो आप लगाएंगे वेस्ट बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में ये अंडर वाटर मेट्रो शुरू की जाएगी, ये आप ध्यान में रखेंगे। और ये भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो है, ये ध्यान में रखेंगे। स्टेट पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे पश्चिम बंगाल। क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे पश्चिम बंगाल। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। ये है Khelo India youth games. Student Khelo India youth game से भी हर, हर बार स्टेट लेवल PCS में क्वेश्चन बना है, क्योंकि ये मैं इतनी श्योरिटी से स्टूडेंट कोई भी टीचर इतनी श्योरली तभी बोलते हैं जब उन्होंने रिसर्च की हुई होती है। तो मैंने UPPCS के 10 ईयर के पीवाईक्यू सोल्व करे, अगेन मैं बता रही हूँ, और मैंने करंट अफेयर के सारे क्वेश्चन देखे हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम से भी हर बार क्वेश्चन बनता ही बनता है, ओलंपिक से क्वेश्चन बनता है, खेलो इंडिया यूथ गेम से बनता है, जैसे ये भारतीय विज्ञान कांग्रेस हो गई, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो स्टूडेंट इसलिए मैंने काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिया है, बिल्कुल भी आपको कक्षा को स्किप नहीं करना है, अंत तक कक्षा में जुड़े रहना है और अच्छे से सारी क्लास को देखना है। अगर आपको ये चीज़ें, इसमें से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जब मैंने, मैं करंट अफेयर करा रही हूँ ना आपको डेली की, तो मैंने ये वो इसमें से काफ़ी करंट अफेयर करा रखी है। जिन बच्चों ने क्लासेस देख रखी है उनकी तो रिवीजन हो जाएगी, और कुछ जो, जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं तो उन्हें ये चीज़ें नहीं लगेगी। तो आपको स्टूडेंट अच्छे से ये करनी है। और यहाँ से मैं बोल रही हूँ 2 से 3 प्रश्न आपके पक्के हो जाएंगे अगर ये क्लास को आप अंत तक देखते हैं। और कल भी मैं आपको 50 से, अ, कोशिश करूंगी जितना भी मुझसे इस बोर्ड पे संभव हो पाए, कोशिश करूंगी 50 से 100 प्रश्न इस पे एडजस्ट करने की, और फिर उन्हें आपको समझाने का प्रयास करूंगी। तो कल की क्लास और लगेगी इसमें, जनवरी की पूरी करंट अफेयर अपनी ख़त्म हो जाएगी। और मुझे सभी स्टूडेंट कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि जैसे मैं Daily to daily current affair तो स्टूडेंट आपको कराती हूँ, एक हफ्ते से daily to daily current affair नहीं ला पा रही थी क्योंकि मैंने अभी ज्योग्राफी की क्लासेस भी स्टार्ट करी है और अपनी जो अपना इतिहास है उसकी भी मैं मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास आपको कराई रही हूँ, तो थोड़ा टाइम नहीं लग पा रहा था स्टूडेंट डेली। तो मैंने ये सोचा था कि कोई नहीं, अगर जनवरी की कुछ करंट अफेयर छूट गई थी मुझसे तो मैं एक साथ उनको कवर करा दूंगी। तो मैं पूरा अभ्यास कर रही हूँ कि जितनी भी आप मेरी करंट अफेयर की क्लासेस नहीं हो पाई तो मैं आपको इन दो क्लासेस में आज थर्टी परसेंट सॉल्व करेंगे और कल की क्लास में बोर्ड पे पूरा लिखने का प्रयास करूंगी। पचास से सौ प्रश्न अगर मैं एडजस्ट कर पाती हूँ तो फिर मैं उन, उनको आपको समझाऊंगी। तो ये अपनी कल की क्लास और लगेगी और आपकी जनवरी की करंट अफेयर पूरी कवर हो जाएगी। तो बताना daily to daily current affair करें या फिर ऐसे कर ले कि वही जैसे वीक वीक की करंट अफेयर इकट्ठी होगी, क्योंकि हर रोज कितनी खबरें महत्वपूर्ण होती है स्टूडेंट, वो ही दस से बारह, तो दस से बारह मैं डेली डेली आपको करंट अफेयर कराऊं वो भी मैं करा दूंगी जैसे आप बोलोगे। देखो ये क्लासेस आपके लिए कंडक्ट कराई जा, कराई जा रही है, आपको जैसे अच्छा लगे ना कि भाई डेली टू डेली ये होता है, हमारी भाई साथ साथ होते हुए चल रही है, या आप ऐसे बता दें कि जैसे हफ्ते की करंट अफेयर इकट्ठी हो जाती है, पचास से सौ प्रश्न ही होते हैं जो अपनी आ, मतलब पूरे हफ्ते में चीज़ें चर्चा में होती है, पचास से सौ प्रश्न उसके बनते हैं, तो मैं एक क्लास में उन्हें सोल्व करा दूँ। तो कमेंट करके बताना डेली टू डेली करें या फिर हफ्ते की करंट अफेयर अपने जैसे फरवरी स्टार्ट हो गया है ना कि हफ्ते की कवर एक साथ कवर कर ले, तो जैसे आप बोलोगे वैसे करा देंगे। तो अभी बात कर रहे हैं खेलो इंडिया यूथ गेम की। तो खेलो इंडिया यूथ गेम सन 2022 में महिला, अगर आपसे पूछ लिया जाए महिला अंडर 18 खिताब किसने जीता, क्या है student question, Khelo India youth games सन 2022 में महिला अंडर 18 खिताब किसने जीता, तो स्टूडेंट ये जीता है हॉकी हरियाणा ने। हरियाणा ने जीता है, किसमें जीता है, हॉकी में, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगेन रिपीट कर रही हूँ क्योंकि काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स सन 2022 में महिला अंडर महिला अंडर 18 18 खिताब किसने जीता, तो आप लगाएंगे, अगर स्टेट पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे हरियाणा ने। किसने, हरियाणा ने। आप सभी को पता है गेम्स में सबसे ज्यादा आगे कौन है, अपना हरियाणा। तो आप ऐसे ध्यान में रखेंगे कि भाई जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स सन 2022 वाला हुआ था, महिला महिला अंडर 18 इसमें किसने खिताब जीता है, महिलाओं में जीता है, आ, महिलाओं में जीता है हरियाणा, हरियाणा की महिलाओं ने जीता है। किसमें जीता है, अगर गेम्स का नाम पूछ ले तो आप लगाएंगे हॉकी। किसमें जीता है, हॉकी में जीता है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। अब बात करते हैं इलेवन क्वेश्चन की, किसने, अब यहाँ पर तो महिला अंडर 18 की बात करी, अब पूरी पुरुष पुरुष 18, पुरुष अंडर 18 में किसने खिताब जीता उसकी बात करते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में अंडर 18 का पुरुष में किसने खिताब जीता उसकी बात करते हैं। किसने खेलो इंडिया यूथ गेम्स सन 2022 पुरुष अंडर 18 खिताब जीता? तो स्टूडेंट ये भी, ये जीता है मध्य प्रदेश, ये जीता। अगर पुरुष का पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश स्टेट ने जीता है, ये भी हॉकी में ही जीता है। महिला का आए इसमें डिफरेंस देखना, अगर महिला का आए खेलो इंडिया यूथ गेम्स सन 2022 अंडर 18, अंडर, अंडर 18 महिला खिताब किसने जीता? तो महिलाओं ने तो जीता, हरियाणा की महिलाओं ने। किस में जीता है? हॉकी में जीता है। लेकिन अगर पुरुष का पूछ लिया जाए, पुरुष अंडर 18 खेलो इंडिया यूथ गेम्स सन 2022 किसने जीता? तो अगर पुरुषों का पूछ लिया जाए, मेल का पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे भाई हॉकी में ही जीता है, लेकिन मध्य प्रदेश ने। किसने जीता है? मध्य प्रदेश ने। ये आप ध्यान में रखेंगे। एमपी ये रहा, एमपी ने जीता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, हाल ही में कौन सा देश पत्रकारों के लिए असुरक्षित देश बना हुआ बन गया? क्या स्टूडेंट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश पत्रकारों के लिए असुरक्षित बन गया है? तो दोस्तों ये बना है सीरिया। सीरिया में स्टूडेंट, सीरिया में पत्रकारों की बहुत ही ज्यादा हत्या कर दी जाती है। तो पत्रकारों के लिए सबसे असुरक्षित देश कौन बन गया है? अगर आपसे ऐसा पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे सीरिया। सीरिया क्या लगाएंगे आप? सीरिया। आए दिन वहां पर ये खबर मिलती है कि भाई सीरिया में इस पत्रकार की हत्या कर दी गई, इस पत्रकार की हत्या कर दी गई। तो पत्रकारों के लिए सबसे असुरक्षित देश अगर आपसे पूछ लिया जाए तो स्टूडेंट आप लगाएंगे सीरिया। क्या लगाएंगे? सीरिया। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, किस दिन शांति का विश्व दिवस मनाया जाता है? किस दिन शांति का विश्व दिवस मनाया जाता है? तो आप लगाएंगे 1 जनवरी। किस दिन मनाया जाता है? 1 जनवरी को शांति का विश्व दिवस मनाया जाता है। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, लक्ष्मी सिंह किस राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर नियुक्त की गई? लक्ष्मी सिंह किस राज्य की पहली महिला, बात हो रही है पहली महिला पुलिस कमिश्नर की, पहली महिला पुलिस कमिश्नर, पहली महिला पुलिस कमिश्नर नियुक्त की गई लक्ष्मी सिंह। ये किस स्टेट की की गई? तो आप ध्यान में रखेंगे Uttar Pradesh. Again student again repeat कर रही हूँ क्वेश्चन। क्वेश्चन है लक्ष्मी सिंह किस राज्य की, किस राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर नियुक्त की गई? तो आप ध्यान में रखेंगे उत्तर प्रदेश। स्टूडेंट ये क्वेश्चन आपको जो अपना उत्तर प्रदेश का पीसीएस होने वाला है मई में, वहां पर भी देखने को मिल सकता है, और जो जैसे और भी स्टेट लेवल पीसीएस में करंट में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, तो आप इसको अच्छे से माइंड में बैठा लेंगे क्योंकि ये बात हो रही है पहली महिला पुलिस कमिश्नर की। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, किस राज्य ने आरटीआई, किस राज्य ने आरटीआई, किस राज्य ने आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन किया है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन, किस राज्य ने आरटीआई जवाबदेही आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब, सबसे बेकार प्रदर्शन किया है तो इस स्टेट का नाम आप बताएंगे, कौन सा ऐसा राज्य है जिसने आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन किया है। तो मेरे स्टूडेंट जितने भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, नाइट तक कमेंट बॉक्स में या जब भी आपको क्लास को देखेंगे, ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछली मेरी करंट अफेयर की क्लास में कराया है, तो जितने बच्चे मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं इसको, इस क्वेश्चन का आंसर उन्हें पता होगा। तो सभी जितने भी मेरे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं सभी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर देंगे। तो इसका आंसर तो आप सभी मुझे देंगे जब भी आप ये वीडियो को देखेंगे। क्या है क्वेश्चन कि भाई किस राज्य ने आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन किया है। अब खराब प्रदर्शन किस राज्य ने किया है ये तो भाई मुझे आप ही बताएंगे, मुझे तो इसका आंसर नहीं पता है, तो सभी मेरे स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। लेकिन सबसे अच्छा प्रदर्शन किसने किया है वो मैं आपको बताऊंगी। अगर आपसे पूछ लिया जाए किस राज्य ने आरटीआई जवाबदेही में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, तो ये किया है स्टूडेंट तमिलनाडु ने। किस राज्य ने किया है? तमिलनाडु राज्य ने आरटीआई जवाबदेही में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है। और खराब किसने किया है ये तो आप ही मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। फिर जितने भी स्टूडेंट मुझे आंसर देंगे कल मैं उनका नाम अपनी क्लास में अनाउंस करूंगी, क्योंकि इससे भी पता चलता है कि मेरे कितने स्टूडेंट एक्टिव हैं मेरी क्लास में और कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो जवाब नहीं देते, तो उसका अंदाजा मैं आपके कमेंट से ही लगा लूंगी। तो सभी स्टूडेंट जवाब जरूर देना। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत का सेकंड, भारत का दूसरे नंबर का सबसे सबसे लॉन्गेस्ट मतलब सबसे लंबा केबल ब्रिज किस राज्य में खोला गया? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? भारत का सेकंड सबसे लॉन्गेस्ट सबसे लंबा केबल ब्रिज किस राज्य में खोला गया? तो स्टूडेंट ये खोला गया है गोवा में। कहाँ पर खोला गया? अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत का सेकंड सबसे लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज किस राज्य में खोला गया, तो आप लगाएंगे गोवा में खोला गया। कहाँ पर खो, खोला गया? तो आप ध्यान में रखेंगे गोवा। कहाँ पर खोला गया? गोवा में, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है कौन हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? कौन सा, कौन हाइड्रोजन से संचालित ट्रेन ट्रेन शुरू करने वाला पहला एशियाई पहला एशियाई देश बन गया है? तो स्टूडेंट ये बना है चीन। कौन बना है? ये बना है चाइना। आप ध्यान में रखेंगे, यहाँ से भी एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या है कि भाई हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला पहला एशियाई, बात हो रही है फर्स्ट एशियाई की, पहला एशियाई देश कौन बन गया है? आपको दे देंगे चीन, चीन तीन चार और ऑप्शन में दे देंगे। तो बस आप इधर उधर कुछ नहीं आपको ऑप्शन देखना, आपको या ध्यान में यही रखना है कि भाई मैडम ने तो बताया था आ, कौन हाइड्रोजन संचालित ट्रेन ट्रेन शुरू करने वाला शुरू करने वाला पहला एशियाई पहला एशियाई देश बना है चीन। कौन बना है? चीन। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में हाल ही में किस राज्य की पहली, किस राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को शुरू किया गया है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका, एक मिनट रुकिएगा। हाल ही में किस राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को शुरू किया गया? तो स्टूडेंट ये शुरू किया गया वेस्ट बंगाल। क्या, कहाँ पर शुरू किया गया? वेस्ट बंगाल में। क्या है, किस राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को शुरू किया गया है? तो आप आंसर लगाएंगे वेस्ट बंगाल। क्या आंसर लगाएंगे? आप लगाएंगे वेस्ट बंगाल। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है प्रवासी भारतीय सम्मेलन। क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? प्रवासी भारतीय सम्मेलन का सेवनटीन्थ नंबर का, मतलब कि सत्रहवें, सत्रहवां, सत्रहवां संस्करण किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? पहले तो आपको यही ध्यान में रखना है कि भाई जो प्रवासी भारतीय, प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन है, ये इसका कौन सा संस्करण था? सोलहवां, पंद्रहवां, चौदहवां या फिर सत्रहवां, ऐसे करके आ जाए तो आप लगाएंगे सेवनटीन्थ नंबर का, मतलब कि सत्रहवें नंबर का ये संस्करण था। ये तो हमें पता चल गया कि भाई ये आयोजन कौन से नंबर का था, यह संस्करण कौन सा था, ये था सत्रहवें नंबर का संस्करण। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि किस स्थान पर ये आयोजित किया जाएगा तो आप लगाएंगे इंदौर। का क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे इंदौर। ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस राज्य ने हाल ही में इमोइनी, इमोइनु इर, इरलपा उत्सव शुरू, उत्सव मनाया? क्या है क्वेश्चन? किस राज्य ने हाल ही में इमोइनु, इमोइनु नाम ध्यान में रखेंगे, इमोइनु इर, इरतपा, इमोइनु इरतपा, इमोइनु इरतपा उत्सव मनाया। तो ये नाम ऐसे ही होते हैं ना, मणिपुर जो पूर्वोत्तर भारत के हमारे राज्य है, इनके थोड़ा जो उत्सव मनाते हैं ऐसे ही नाम होते हैं। तो आपको उत्सव का नाम ध्यान में रखना है। यहाँ से भी स्टूडेंट क्वेश्चन बनते ही बनते हैं उत्सव से, जैसे कि चापचार हो गया, हॉर्नबिल हो गया, ये त्योहार कहाँ पर मनाए जाते हैं या ये उत्सव कहाँ पर मनाए जाते हैं। हर बार स्टेट लेवल पीसीएस में उत्सव से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए इमोइनु, इमोइनु इर्त, इरतपा, इमोइनु इरतपा महोत्सव या उत्सव कहाँ पर मनाया गया, तो आप ध्यान में रखेंगे मणिपुर में। कहाँ पर मनाया गया? आप ध्यान में रखेंगे मणिपुर। आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जो पूर्वोत्तर भारत के हमारे राज्य हैं वहाँ पर जो उत्सव होते हैं उनके नाम ऐसे ही होते हैं। तो इसका क्या है, इमोइनु इरतपा। हमसे तो प्रोनाउंस करने में इतनी दिक्कत हो रही है, लेकिन इसका है इमोइनु, इमोइनु इरतपा आ जाए ना तो बस इमोइनु इरतपा माइंड में रखना, मणिपुर, मणिपुर दो तीन बार रिपीट करना, ये याद हो जाएगा। ठीक है, मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है? क्या है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आपको ऑप्शन में देंगे इक्कीस जनवरी को, बाईस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को, चौबीस जनवरी को। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो आप लगाएंगे पच्चीस जनवरी को। कब मनाया जाता है? पच्चीस जनवरी को, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया। कौन से रेलवे स्टेशन को सम्मानित किया गया ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से? तो आप ध्यान में रखेंगे विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन को, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि मैंने लिया है पुस्तक से। स्टूडेंट मैं आपको जानकारी दे दूं, पीसीएस में बुक से भी क्वेश्चन बनता ही बनता है और एक नहीं कई बार दो दो क्वेश्चन बने हैं। तो इसको भी जितनी भी प्रमुख बुक है ना, ये सारी कवर करनी है अपने को। मैंने पिछली क्लासेस में भी जो करंट अफेयर की की है, काफ़ी बुक आपको कवर कराई है, लेकिन बहुत सारी बची भी हैं। तो उनको मैं क्या, क्या सोच रही हूँ, मई में अपना पेपर है, अप्रैल तक जितनी और बुक लॉन्च होएगी ना, वो देख के सारी करंट अफेयर की इकट्ठा करके एक क्लास में मैं आपको जितनी भी महत्वपूर्ण बुक मुझे लगेगी वो सारी कवर करा दूंगी, क्योंकि स्टेट लेवल पीसीएस में बुक से भी क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। स्टूडेंट कुछ ऐसे टॉपिक है ना स्टेट लेवल पीसीएस के, कुछ ऐसे अलग से रणनीति नहीं होती। काफ़ी बच्चे मुझसे पूछते हैं स्ट्रेटजी के बारे में और काफ़ी बच्चे बुक्स के बारे में भी पूछ रहे हैं कि मैम स्टेट लेवल पीसीएस के लिए हम कौन सी बुक लिस्ट को फॉलो करें। तो स्टूडेंट अभी थोड़ा टाइम की दिक्कत चल रही है, इतनी सारी चीज़ें हैंडल करना होता है। जैसे अभी मैं ज्योग्राफी की क्लास ले, काफ़ी बच्चे डिमांड कर रहे थे तो उन्हीं की डिमांड पे मैंने ज्योग्राफी की क्लास स्टार्ट किया। तो स्टूडेंट एक ही लेक्चर तैयार करने में कम से कम चार से पाँच घंटे निकल जाते हैं। लेक्चर तैयार करो और फिर सबसे बड़ा चैलेंज होता है बोर्ड पे लिखना। बोर्ड पे लिखने में ही दो से ढाई घंटे लग जाते हैं और ज्योग्राफी में तो ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि मैं मैप से सारी चीज़ों को करा रही हूँ। तो अपनी ज्योग्राफी की भी दो क्लासेस हो चुकी हैं, तो वो भी आपको जाकर देखनी है, उन क्लासेस का भी काफ़ी अच्छा फीडबैक है। तो स्टूडेंट सारी इतनी सारी क्लासेस मैं कंडक्ट नहीं करा सकती हूँ। तो अभी मैं जैसे मेरी इतिहास की कक्षा चल रही है, अपने भूगोल की कक्षा चल रही है और करंट अफेयर की भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस कवर कराने की कोशिश कर रही हूँ। तो मैं ये सोच रही हूँ कि जैसे मैं डेली करंट अफेयर कराती थी आपको, तो अभी मैं सोच रही हूँ जैसे हफ्ते की जितनी भी खबरें हो जाएंगी ना महत्वपूर्ण, तो उनको हम एक दिन जैसे कि सैटरडे ले लें, मंडे टू फ्राइडे जितनी भी हफ्ते में खबरें मुझे लगता है महत्वपूर्ण है, यहाँ यहाँ से क्वेश्चन बने हैं, तो मैं सैटरडे को मैराथन टाइप ला के उनको सारी करंट अफेयर को आपको कवर कराने की कोशिश करूंगी। तो वैसे आप बता देना कमेंट में कि डेली ठीक है या मैं ऐसे कर लूँ, जैसे आप बताएंगे जितनी जैसे कमेंट आएगी, जितनी अगर बच्चे जिस हिसाब से कमेंट करेंगे तो मैं कंपैरिजन करके वैसे ही क्लासेस करा दूंगी। अभी जैसे ये कुछ स्टूडेंट मैं बता रही थी टॉपिक ऐसे होते हैं ना।
वहाँ से हर बार स्टेट लेवल PCS में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें सूचकांक की, सूचकांक से भी हर बार एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। रैंकिंग से पूछ लेते हैं या इनको जारी कौन करता है, जैसे असमान भूख सूचकांक है इसको जारी कौन करता है और इसमें भारत का स्थान कितना है। और अगर हम बात करें वैश्विक प्रतिस्पर्धा की, यहाँ से पूछ लेंगे। तो मतलब सूचकांक से क्वेश्चन बनना ही बनना है, तो उसको हमें अपनी मुट्ठी में कर लेना है कि भाई ये टॉपिक से क्वेश्चन आए ना तो अपने को सारे सूचकांक याद कर लेने हैं। Then दोस्तों संयुक्त सैन्य अभ्यास हो गया, वहां से हर बार क्वेश्चन बनता ही बनता है। फिर बात करो, हम आ जाते हैं बुक्स पे। बुक्स से भी हर बार स्टूडेंट एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। मैंने UPPCS के अच्छे से पीवाईक्यू सोल्व करे हैं दस साल के, वहां पर मैंने देखा है एक एक साल में, मतलब जैसे अपना मई में पेपर होने वाला है तो एक एक साल में पेपर में दो दो क्वेश्चन सिर्फ बुक से पूछे गए हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कि भाई क्रांतिकारी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई, तो ये लिखी गई संजीव सान्याल के द्वारा। किसके द्वारा? संजीव सान्याल के द्वारा। तो स्टूडेंट जहां से बनने हैं ना क्वेश्चन, उन्हें आप मुट्ठी में कर लो। और करंट अफेयर को भी किसी को हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि करंट अफेयर से अपने स्टेट लेवल PCS में 30 से 35 क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो देख लो कितना बड़ा वेटेज है सिर्फ करंट अफेयर का। तो आपको बिल्कुल भी करंट अफेयर को छोड़ना नहीं है, डेली डेली करना है। और लास्ट के लिए तो मैं बोलती हूँ बिल्कुल नहीं। कुछ बच्चे ऐसे सोचते हैं ना कि भाई मई मई में पेपर है, अप्रैल में वार्षिकी लाएंगे और पढ़ लेंगे। तो स्टूडेंट उससे क्या होता है ना, जैसे फैक्चुअल चीज़ें हैं ना, जैसे डाटा है, अभी जैसे बजट आया, मैं बजट पे भी एक क्लास कल ही लेकर आऊँगी, जितना भी कल बजट पेश हुआ है जैसे कि, तो कल हम बजट की क्लास करेंगे, आर्थिक सर्वे सर्वेक्षण की क्लास करेंगे। बजट से भी आप सभी को पता है एग्जाम में क्वेश्चन बनना ही बनना है। और जैसा कि अपना मई में पेपर है तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो कल एकदम बजट को सरल भाषा में आपको समझाने का प्रयास करूंगी। तो स्टूडेंट मैं यही कहूंगी कि रणनीति ऐसी होनी चाहिए कि भाई अपने को कुछ ये नहीं कि भाई इतना ज़्यादा स्कोर लेकर आना है, अपने को पासिंग मार्क्स लेकर आने हैं। अगर आप 150 में से 90 या 100, मैं तो ये कहती हूँ कि 120 120 का टारगेट लेकर चले आप, 90 92 कट ऑफ जाती है तो कट पिट के हमारे इतने आ ही जाएंगे। तो सभी मेरे स्टूडेंट को 120 अपना टारगेट लेकर चलना है, उस अचीव करने के लिए दिन रात एक लगा देना है, क्योंकि अभी स्टूडेंट ज़्यादा टाइम नहीं बचा है अपने पास। अभी फरवरी स्टार्ट हो गया है और फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में अपना पेपर है ही, तो अपने को दिन रात मेहनत करनी है। और कुछ ऐसी बर्डन नहीं लेना है कि मैडम दो तीन महीने में कैसे होगा, दो तीन महीने में भी पीटी पास हो जाता है। इस रणनीति पर एक दिन और चर्चा करेंगे। अभी अपनी ये थोड़े से प्रश्न बने, इन्हें कंप्लीट कर लेते हैं और जल्दी ही इस पे भी चर्चा करेंगे कि कैसे हम 120 स्कोर करें अपने दो तीन महीने में। तो बिल्कुल भी ऐसे घबराए नहीं कि कभी आप डर जाओ कि, और जो बच्चे सोच रहे हैं ना कि आ, मतलब दे या ना दे, उन्हें इस कंफ्यूजन को दूर कर देना है स्टूडेंट। अगर आपने सोच लिया कि आपको देना है तो अगर दो तीन महीने भी अपने दो तीन महीने बचे हैं ना, आप दिन रात मेहनत करेंगे ना, दो तीन महीने में भी पीसीएस आराम से निकल जाता है। तो ऐसे कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, पीसीएस ऐसा कोई हवा नहीं है, ये सिर्फ आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है। आप जितनी मेहनत करेंगे आप अपने टारगेट को जरूर अचीव कर लेंगे। अभी जैसे स्टूडेंट आपसे पूछ लिया जाए कि भाई क्रांतिकारी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई, तो आप लगाएंगे संजीव सान्याल। क्रांतिकारी पुस्तक स्टूडेंट लिखी गई है संजीव सान्याल के द्वारा। किसके द्वारा? संजीव सान्याल के द्वारा। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, किसके द्वारा ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास, मैं भी आपको बता रही थी ना, अभ्यास से भी एग्जाम में पीसीएस में हर बार क्वेश्चन बनता है। अभी अगर आपसे पूछ लिया जाए ऑपरेशन अलर्ट अभ्यास का आयोजन किसके द्वारा किया गया, तो आप लगाएंगे बीएसएफ के द्वारा। बीएसएफ के द्वारा स्टूडेंट ऑपरेशन अलर्ट का शुभारंभ किया गया, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है डिजिटल बैंकिंग। डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? क्या है स्टूडेंट क्वेश्चन? डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो आप लगाएंगे केरल। क्या लगाएंगे स्टूडेंट? आप लगाएंगे केरल। केरल राज्य स्टूडेंट क्या बन गया है? डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। केरल कहाँ पर है? केरल है अपना दक्षिण में। यहाँ पर केरल डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य बन गया, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस सन 2023 कब मनाया गया? तो ये मनाया गया 11 जनवरी को। 11 जनवरी को क्या मनाया गया? राष्ट्रीय मानव तस्करी तस्करी जागरूकता दिवस मनाया गया। कब मनाया गया? सन 2023 में, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है वर्ष सन 2022 भारत का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन बन गया है? वर्ष सन 2022 में भारत का सबसे सबसे भारत का सब सबसे सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन बन गया है? तो ये बन गया है अपनी दिल्ली। कौन बन गया है? ये दिल्ली। दिल्ली स्टूडेंट बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो गई है। देखो ये आंकड़ों में भी पता चल रहा है। अगर आपसे पूछ लिया जाए सन 2022 भारत का सर्वाधिक शहर, सन 2022 में भारत का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन बन गया है? ये बन गया दिल्ली। तो स्टूडेंट हम दिल्ली में रह रहे हैं, ये चीज़ हम भुगत रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है दिल्ली में, तो लगता है जो लाइफ लाइन है वैसे ही कम हो रही है। <laughs> तो स्टूडेंट ये अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई भारत का सर्वाधिक प्रदूषित शहर पूछ लिया जाए तो आप दिल्ली लगा देना कि भाई हमारी मैडम भुगत रही है, हमारी मैडम रहती है दिल्ली में, तो ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। स्टूडेंट दिल्ली में बहुत बड़ा, बहुत ही बुरा हाल है प्रदूषण का। आप घर से बाहर निकलेंगे तो बहुत ही ज़्यादा पोल्यूशन, आंखों में जलन होना शुरू हो जाता है। तो हम तो सोच रहे हैं यहाँ से शिफ्ट ही कर ले, क्योंकि जैसे हिल स्टेशन होता है ना, हमें हिल स्टेशन बहुत ज़्यादा पसंद है, वहाँ पर पॉल्यूशन भी कम होता है। लेकिन दिल्ली में तो आने वाले समय में रहना, लग रहा है कि रहना मुश्किल ही हो जाएगा। तो आप ऐसे याद कर लेना, जैसे भी आपको याद हो कि दिल्ली में हमारी मैडम रहती है, बहुत ज़्यादा प्रदूषण है, वहाँ पर मतलब बाहर निकलना ही मुसीबत है। अभी जैसे कोरोना में क्या हुआ था, बहुत अच्छी चीज़ हुई कि भाई मास्क कंपलसरी कर दिया था, लेकिन अभी हम दिल्ली में ऐसी आदत हो गई है, एक तो पॉल्यूशन, आप आंकड़े ही बता रहे कि भाई कितना ज़्यादा प्रदूषित है दिल्ली, तो हम अभी भी मास्क लगा के ही बाहर जाते हैं अपनी सेफ्टी के लिए, क्योंकि प्रदूषण से तो बचाता ही है मास्क। तो ये एक अच्छी चीज़ हुई है, हैबिट में भी आ गया। पहले तो लगा लेते थे ना तो ऐसे घबराहट होती थी कि मास्क को उतार के फेंक दो, लेकिन अभी आदत हो गई है क्योंकि अपने को इतनी जल्दी ऊपर नहीं जाना है, <laughs> बच के रहना है। तो प्रदूषण से भी आप सभी को पता है कितनी बीमारी फैल जाती है, तो सेफ्टी के लिए सभी को मास्क अभी भी अगर आप बाहर जाए तो अपना मास्क आपको सभी स्टूडेंट को अपना लगा के जाना है सेफ्टी पर्पज से, कुछ नहीं तो प्रदूषण से तो बचाएगा बचाएगा। तो मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस राज्य में 100 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया गया? तो ये अगर पोलो प्रतिमा का उद्घाटन पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे स्टूडेंट मणिपुर में। कहाँ पर आप लगाएंगे? मणिपुर में। कितने फीट? एक सौ बीस, एक सौ बीस फीट, 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है। कहाँ पर किया गया है? मणिपुर में। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट 29 क्वेश्चन पे, जो कि है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस सन 2023, सन 2023 की थीम क्या तय की गई? क्या स्टूडेंट क्वेश्चन है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस सन 2023, सन 2023 की थीम क्या तय की गई? तो स्टूडेंट ये की गई है वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। क्या? वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। स्टूडेंट थीम से भी UPPCS या फिर किसी भी स्टेट PCS की बात क्यों ना करें, थीम से भी क्वेश्चन आते ही आते हैं। जैसे कि और एक क्वेश्चन जैसे कि जनसंख्या दिवस है, हर बार मैंने देखा है UPPCS में क्वेश्चन बनाया है, कई बार डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन बनाया कि जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, तो जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को। और कई बार इसके थीम से भी क्वेश्चन बने हैं। तो जैसे कि ये है अपना राष्ट्रीय विज्ञान दिवस सन 2023 की थीम क्या है, तो मैंने आपको बताया वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। तो स्टूडेंट ऐसे ही हम जितने भी महत्वपूर्ण दिवस है उनकी थीम पर भी एक दिन चर्चा करेंगे। पूरी क्लास में मैं आपको एक दिन जो महत्वपूर्ण दिवस है और उनकी थीम भी कराऊंगी, क्योंकि यहाँ से भी हर बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो इसको भी अपना पक्का कर लेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट आज के लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है?
क्या है क्वेश्चन स्टूडेंट, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो आप सभी को पता होगा। स्टूडेंट अगर बात करें राष्ट्रीय युवा दिवस की कि ये कब मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 जनवरी को। कब मनाया जाता है स्टूडेंट? 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और इसके बारे में डिटेल में चर्चा में जो मेरी पिछली करंट अफेयर की क्लासेस है ना कि क्यों मनाया जाता है, किसकी जयंती पर मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है, तो वो सब चर्चा पहले कर चुकी हूँ। तो मेरी आप जितनी मैंने 65 लेक्चर करंट अफेयर के डाल रखे हैं तो वो जाकर देख सकते हैं। मैंने वहाँ पर काफ़ी डिटेल में चीज़ों को करंट अफेयर की करा रखा है। तो स्टूडेंट ये थी आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। आप सब फीडबैक दे के ज़रूर बताइएगा, स्पीड के बारे में बताइए बताइएगा कि स्पीड सही है पढ़ाने की, थोड़ी कम की जाए या थोड़ी बढ़ाई जाए, या फिर ये जो मैं नॉर्मल स्पीड पे आपको पढ़ाती हूँ वो ठीक है। तो वो सभी तो आप मुझे फीडबैक करके बता देना। और बाकी भी फीडबैक ये भी देना स्टूडेंट की जो मैंने जैसे सोचा है कि जैसे जनवरी की मैंने कि भाई जितनी भी जनवरी में महत्वपूर्ण खबरें रही हैं वो जैसे थर्टी आज थर्टी थर्टी जितनी भी मेरे को इन महत्वपूर्ण क्वेश्चन लगे वो मैंने आज सॉल्व करा है। कल की क्लास और लूँगी स्टूडेंट जनवरी की जितने भी मेरे को सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन और लग रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण जो कि मैंने तैयार कर रखे हैं। कल की क्लास में उनको मैराथन टाइप लेके जितना भी दो से ढाई घंटे की मैराथन लूँगी उसमें आपको सारी करंट अफेयर जनवरी की कवर कराने की कोशिश करूँगी। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि स्टूडेंट हम गाँव-गाँव तक अपनी ये एजुकेशन की वीडियो फैलाएँ। और जो जितने भी हमारे छोटे बहन भाई या हमसे बड़े या फिर किसी भी एक बच्चे का सपना है एक सरकारी नौकरी पाने का, उनके सपने में दोस्तों हम थोड़ा सा अपनी अपना योगदान दे पाएँ, क्योंकि आप सभी को पता है सबकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं होती है कि वो दिल्ली जैसे शहर में आए और कोचिंग कोचिंग की फ़ीस को अफोर्ड करें। तो ये आजकल वैसे बहुत अच्छा हो गया है ऑनलाइन माध्यम। तो अगर हम ऑनलाइन माध्यम से किसी की मदद कर पा रहे हैं तो ये हमारे लिए सौभाग्य की बात होगी। ये तभी संभव होगा स्टूडेंट जब आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताना। जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसका आंसर भी मेरे सभी स्टूडेंट को करना है। कल मैं उनका उन बच्चों का अपनी क्लास में पहले नाम अनाउंस करूंगी। और अगर कोशिश करना है, अगर आपको जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया उसका आंसर नहीं पता तो कोई बात नहीं है, कल मैं पहले आंसर बताऊंगी, फिर हम आगे की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। तो स्टूडेंट धन्यवाद, ऐसे अपनी पढ़ाई करते रहे, बिल्कुल भी मोरल डाउन ना करें। तीन महीने हैं अभी भी अपने पास स्टेट लेवल PCS को निकालने के। जो भी आपका MPPCS का या फिर UPPCS का या जो भी बच्चे BPSC का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए तो ऑल द बेस्ट. आपका तो ज़्यादा समय नहीं बचा है, लेकिन जितना भी समय बचा है आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें, रिवीजन रिवीजन रिवीजन, आपका एग्ज़ाम अच्छा ही जाएगा। BPSC बच्चों, BPSC के मेरे साथ जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उनके लिए ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। अच्छे से अपनी रिवीजन करें और एग्जाम को क्या एकदम फाड़ के आना है। और आप सभी ने अच्छे से मेहनत की है और मैंने जितनी भी BPSC की क्लास कराई है उसे एक बार रिवाइज कर लेना। मैं प्रयास करूंगी एक दो क्लास और लेके आऊँ जिसमें मैं करंट अफेयर की आपको फटाफट रिवीजन कराऊं, ताकि फटाफट लास्ट में सोचते हैं ना कि एक बार करंट अफेयर देख लेते हैं तो उससे आपकी रिवीजन हो जाएगी। तो धन्यवाद स्टूडेंट, मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट ज्योग्राफी की क्लास में। अच्छे से पढ़ाई करते रहे, घबराए नहीं।